नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका arti education world में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपकी कक्षा आठ की विषय हिंदी की कार्यपत्रक नंबर पाँच पढ़ेंगे, जिसकी तिथि है 20 अप्रैल 2021। प्यारे बच्चों, जो आज आपकी वर्कशीट नंबर पाँच आई है, ये आपकी जो पुस्तक है हिंदी की और जिसका नाम है बसंत, उसके तीसरे पाठ का एक तीसरा पाठ है आपका जिसका नाम है बस की यात्रा। तो उसका आज हम फर्स्ट पार्ट यानी कि प्रथम भाग पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले आप क्या करेंगे, विद्यार्थी के नाम में अपना नाम लिख लेंगे और कक्षा अध्यापक के अध्यापक के नाम में लिख लेंगे अपने क्लास टीचर का नाम या फिर अपने हिंदी टीचर का नाम लिखेंगे अगर आप लोग अपने हिंदी टीचर को अपनी वर्कशीट दिखाते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। बच्चों, आज इस कार्यपत्रक में हम अपने पाठ्यपुस्तक बसंत के तीसरे पाठ बस की यात्रा का प्रथम भाग पढ़ने जा रहे हैं। यह हरिवंश हरिशंकर परसाई जी की व्यंग्य रचना है। किसने लिखी है ये? हरिशंकर परसाई जी ने। बच्चों, व्यंग एक ऐसी विधा होती है। अब आपने पढ़ा व्यंग रचना है, लेकिन व्यंग है क्या, पहले ये तो समझिए। तो व्यंग ऐसी विधा होती है, ऐसी प्रकार होती है जिसमें हम बातों को सीधे सीधे नहीं कहते, डायरेक्ट नहीं कहते भाई तुम ऐसी हो तुम ऐसी हो, बल्कि क्या करते हैं, उस इस प्रकार घुमा फिरा कर कहते हैं कि सामने वाले को बुरा भी ना लगे और हमारी बातों को भी वह समझ जाए। मतलब हमें उसको जो बात बतानी चाहते हैं हम उसको बता भी देंगे और इस तरीके से बोलेंगे कि उसको ख़राब भी नहीं लग, ख़राब भी ना लगेगा। ठीक है, तो ये होती है व्यंग। इस पाठ में भी लेखक व्यंग का प्रयोग करते हुए भारत की सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था पर गहरा चोट करते हैं। जो भारत की जो हमारी परिवहन व्यवस्था समझते हो, जो वहाँ जो बस हैं जिनमें जाते हैं लोग बैठ के, है ना, तो बसों के बारे में बात कर रहे हैं। आइए पाठ को पढ़ते हैं और समझते हैं। चलिए अच्छे से पढ़ेंगे और समझेंगे। हम पांच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। अब जो लेखक है और उसके चार मित्र और उन सबने ये निश्चय किया कि शाम चार बजे की बस से चलेंगे, जो शाम चार बजे यहाँ से बस जाती है। पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है। अब उन्हें कहाँ से जाना था? पन्ना से जाना था और सतना तो हर एक घंटे के बाद पन्ना से सतना के लिए बस मिलती है। अब बच्चों आप कहोगे इतनी लेट, तो पहले बस ऐसे ही आती थी, ऐसे ही थोड़ी ना कि एक एक मिनट में बस आ रही है। क्या होता था, कम लोग यात्रा करते थे, कम लोगों को ज़रूरत होती थी और कम ही बसें चलती थी, तो वो हर घंटे में बस बस जाती है। जबलपुर की जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है, और ये क्या करता है, जो जबलपुर की ट्रेन है वो मिला देती है। सुबह घर पहुंच जाएंगे।
हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना ज़रूरी था, क्योंकि उन्हें जल्दी पहुंचना है, सुबह को उन्होंने ड्यूटी करनी है, काम पर हाजिर होना है, तो इसलिए उन्होंने सोचा यही रास्ता सबसे बेस्ट है। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते। तो लोगों ने ये सलाह दी कि जो समझदार आदमी होते हैं शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते, है ना। किसी ने बताया होगा भाई, कोई कारण रहा होगा। तो क्या बोलते हैं जो लेखक हैं, क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं, बस डाकिन है। अब वो किसी ने पूछा भाई ऐसी क्या बात है जो रात को इससे सफ़र नहीं करते? तो उन्होंने बोला कि डाकू मिल जाते हैं। तो किसी ने व्यंग करते हुए कहा अब डाकू वाकू कुछ नहीं मिलते, बल्कि ये जो बस है यही लूट लेती है, यही डाकिन है। मतलब वो ख़राब स्थिति में है बस, पुरानी है, जर्जर है, तो वही परेशान करती है, ये बोला गया है। बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी, खूब व्यवहार थी। अब वो क्या कह रहे हैं, वो उसके ऊपर व्यंग कस रहे हैं। श्रद्धा यानी कि वो कह रहे हैं कि बड़े को देख के जैसे हमारे अंदर अच्छे भाव आ जाते हैं ना, उनको नमस्कार करते हैं, उनके साथ वो करते हैं, तो वो कह रहे हैं कि ऐसे मेरे अंदर विचार आने लगे कि खूब वयोवृद्ध यानी कि खूब एज की बस लग रही थी। वयोवृद्ध यानी कि बूढ़ी, वो व्यंग कर रहे हैं उस पर, मतलब उस पर कटाक्ष कर रहे हैं, उसकी बुराई कर रहे हैं, लेकिन घुमा फिरा के। सदियों के अनुभव से निशान लिए हुई थी और ऐसा लग रहा था बहुत एक्सपीरियंस है उसको, यानी कि बहुत पुरानी बस थी, बहुत ख़राब अवस्था में थी, निशान लगे हुए थे यानी कि टूटी फूटी थी। लोग इसलिए इससे सफ़र नहीं करना चाहते कि वृद्धावस्था में इसे कष्ट होगा। और लोग वो ये फिर व्यंग कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि क्योंकि बुढ़ापे में इसे कष्ट न पहुँचे इसलिए नहीं करते। यह बस पूजा के योग्य थी। अब देखो कितना व्यंग कर रहे हैं, कितना ज़्यादा उस पर कटाक्ष कर रहे हैं, लेकिन घुमा फिरा कर उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है। देखिए कितने हास्यास्पद है। चलिए अब देखिए बच्चों, जो हमारे शब्दों से मित्रता करते हैं और जो नए शब्द आए हैं उनको समझते हैं। हाजिर का मतलब होता है मौजूद, उपस्थित, जो वहाँ पर है। और डाकिन का मतलब होता है जो डाकू का स्त्रीलिंग रूप होता है, अगर लड़की होती है डाकू तो उसको डाकिन बोलते हैं। वयोवृद्ध यानी कि जिसकी बहुत उम्र हो जाती है, वृद्धावस्था यानी कि बुढ़ापा। चलिए अब हमने वर्कशीट पढ़ ली, अब कर लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। पहला प्रश्न है, लेखक ने बस से यात्रा करने का निर्णय क्यों लिया? तो इसका उत्तर लिखेंगे, लेखक ने बस से यात्रा करने का निर्णय इसलिए लिया क्योंकि उन्हें सुबह घर पहुंचना था और लेखक को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना ज़रूरी था। तो ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर एक के उत्तर में। चलिए अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर दो की तरफ। प्रश्न नंबर दो आपकी वर्कशीट में पूछा गया है, लोगों ने यात्रा के संबंध में लेखक को क्या सलाह दी और क्यों? तो लोग ले या लोगों ने लेखक को यह सलाह दी कि समझदार आदमी इस बस, इस शाम वाली बस से यात्रा नहीं करते। और क्यों बोला था उन्होंने ऐसा? क्योंकि बस की हालत बहुत ख़राब थी। तो ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर दो का उत्तर। लोगों लोगों ने लेखक को यह सलाह दी कि समझदार आदमी शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते क्योंकि बस की हालत बहुत ख़राब थी। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर तीन पर। बस को देखकर लेखक ने जो व्यंग्य बातें कही हैं उन्हें अपने शब्दों में लिखिए। तो ये तो लेखक की बातें हैं जो हमने अंडरलाइन करी है, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको बताने के लिए कि लेखक ने इस तरीके से बोला है, लेकिन आपको उत्तर ये लिखना है। बस को देखकर लेखक व्यंग के माध्यम से बस की स्थिति को बता रहे थे कि बस बहुत पुरानी है और उसकी हालत चलने लायक नहीं है। तो ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर तीन के उत्तर में। चलिए अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर चार पर। प्रश्न नंबर चार में आपको एक छोटी सी गतिविधि करनी है। अपनी कल्पना से अपने घर में पड़ी किसी भी पुरानी चीज़ को देखते हुए मजाकिया लहजे में उससे होने वाली बातचीत बातचीत को लिखिए। तो चलिए बातचीत लिख देते हैं हम। तो हम बात कर रहे हैं अपनी एक पुरानी सी घड़ी से जिसको हम अब प्रयोग नहीं करते। तो चलिए क्या बात होती है हमारी पुरानी घड़ी से, हम ये लिख देते हैं। आप भी लिख सकते हैं इसके उत्तर में, अगर आप और कुछ लिखना चाहें तो वो भी लिख सकते हो। पुरानी घड़ी, ओहो आज तो बहुत दिनों बाद दर्शन हुए, और बताओ कैसी हालत है। मैं बोलता हूँ उससे फिर तुम बताओ तुम्हारा क्या हाल है। पुरानी घड़ी, अरे क्या बताऊँ, मेरी हालत तो गंभीर है, मन करता है तुम्हारी ज़िंदगी भर सूरत ना देखूँ, पर क्या करूँ, तुम मुँह उठाकर जो आ जाते हो। अब मैं हंस दिया और कैसे बोला हंसता हुआ, हा हा हा, तुम्हें पहनकर मैं बोर हो गया था, मुझे नई घड़ी चाहिए थी इसलिए तुम्हें पहनना बंद कर दिया। पुरानी घड़ी तो जाओ ना अपनी नई घड़ी के साथ, यहाँ क्या कर रहे हो। तो इस तरीके से तुम हंसने वाली कोई भी जो जो आप बात लिखना चाहो वो लिख सकते हो। तो ये हमने लिखी बातचीत एक पुरानी घड़ी के साथ। ऐसे ही कोई पुरानी चीज़ आपके घर में हो तो आप उसको भी लिख सकते हो। तो बच्चों ये हो गई आज की आपकी वर्कशीट। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी और अपना काम आप ध्यानपूर्वक कर लेंगे। तो बच्चों अगर आपको अच्छा लगता है मेरा पढ़ाया हुआ, समझ में आता है, तो आपको लाइक करना है वीडियो को, सारे दोस्तों को अपने शेयर कर देना जिससे वो भी इस वीडियो की मदद से अपना होमवर्क कर लें। और बच्चों एक कमेंट लिखकर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना चैनल को। Thank you students. आप खुश रहिए, मस्त रहिए, खूब सारा पढ़ते रहिए और घर से बाहर बहुत कम निकलिए। अगर ज़रूरी ना हो तो बिल्कुल ना निकलिए, निकलें तो जो हम मास्क पहन के निकलें, छः फीट की दूरी बनाए रखें। Thank you students.